हेलो एवरीवन, ये है वीडियोस वर्ल्ड चैनल। आज की वीडियो में फुल बिल्डिंग हम डिज़ाइन करेंगे। हमारे पास एक ड्राइंग है, AutoCAD ड्राइंग, एक प्लान दिया हुआ है बिल्डिंग का। और इस प्लान में देखिए जो रेड बॉक्स दिखाई दे रहे हैं आपके कॉलम है, और ये जो ग्रीन डबल लाइन दिखाई दे रही है आपको, ये आपके बीम्स हैं। इन बीम्स की नंबरिंग है, पी बी मतलब प्लिंथ बीम है ये, C one C two column है। और ये है इस प्लान के आगे एक ये हार्ड सरफेस बनाई हुई है जिसे हम चबूतरा भी बोलते हैं। तो इसको हमें डिज़ाइन करने की ज़रूरत नहीं है, तो इसको हम हटा देंगे। केवल हमारे पास जो बिल्डिंग है वो है हमारे पास ये बिल्डिंग, ठीक है, उसका हमारे पास प्लान है। अब इसको staad pro में हमें कैसे बनाना है। staad pro में आप जैसे कि जानते हैं कि सिंगल लाइन डायग्राम बनता है, यानी जैसे एक फ्रेम बनाना है तो वो इस तरह से बनेगा। लेकिन यहाँ पर क्या डबल लाइन, यहाँ पूरे बीम की विड्थ दी हुई है, ठीक है। तो अब हम कैसे इसको करें, एक तरीका तो ये है कि आप डायमेंशंस को मेज़र करो यहाँ से सेंटर टू सेंटर, और फिर ये देखिए एम एम में है और इसको बनाते रहो। पर ऐसे ड्राइंग नहीं बनती है। इसको बनाने का तरीका क्या है कि आप सबसे पहले हमें क्या चाहिए इसमें, केवल बीम्स और कॉलम्स, ठीक है। तो बीम्स कॉलम्स चाहिए, और जो टेक्स्ट टेक्स्ट आ रहा है उसको हटा देते हैं। तो लेयर कमांड में बिल्डिंग लेयर्स के अंदर बनती है, तो लेयर कमांड में जाता हूँ, बहुत सारी लेयर है, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, एक न्यू लेयर बनाता हूँ, इसका नाम डालता हूँ स्टैड। स्टैड पे काम जो होगा। अब मैं क्या करता हूँ, सारी लेयर सेलेक्ट करता हूँ स्टैड वाली लेयर को छोड़ के, और यहाँ से कर देता हूँ उसको स्विच ऑफ। ये सारी लेयर स्विच ऑफ हो गई, और स्टैड वाली जो लेयर मैंने बनाई है स्टैड, ये रही स्टैड, इसको डबल क्लिक करूँगा तो ये एक्टिवेट हो जाएगी, ठीक है। केवल ये एक्टिवेट, और हमें क्या चाहिए, बीम और कॉलम। तो बीम, ये बीम्स आ गई, और हमें चाहिए कॉलम, कॉलम नंबर नहीं चाहिए, कॉलम ये आ गए कॉलम, बस हमें इतना चाहिए। अभी मैं जो भी ड्राइंग बनाऊंगा वो किस पे बनेगी, हमारी स्टैड की लेयर पे, क्योंकि वो हमारी एक्टिवेट है। हमें क्या चाहिए, सेंटर लाइन चाहिए इस बीम की। ये जो बीम है इसके बीच में सेंटर लाइन चाहिए हमें, फिर उसी को हम staad pro में इंपोर्ट करेंगे, क्योंकि इसको तो हम इंपोर्ट करेंगे नहीं, इसमें तो विड्थ दी हुई है। तो हमने क्या किया, मैंने एक लाइन कमांड से इस बीम के बीच में एक लाइन खींची, ठीक है। अब मैंने एक्स एल इन्फिनाइट लाइन का कमांड होता है एक्स एल, और यहाँ पे इसके सेंटर में लेके हल्का सा हॉरिजॉन्टल खींचा और ये लाइन बन गई, ठीक है, इसके सेंटर में लाइन बन गई। अब मैंने सी ओ कॉपी कमांड लिया, कॉपी कमांड से मैंने कौन सी कॉपी लाइन करनी है, मैं सेंटर लाइन कहाँ से करनी है मुझे, यहाँ से डिस्टेंस। अब देखिए मैं सभी किसी भी बीम के बॉटम लाइन पर क्लिक करूँगा तो सेंटर लाइन ऑटोमेटिक उसमें आ जाएगी। हमें सभी की सेंटर लाइन बनानी है, सभी हॉरिजॉन्टल बीम की।
ये देखिए लगभग सभी हॉरिजॉन्टल बीम की लाइन बन चुकी है। ये तो चबूतरा था, इसका तो बनाना नहीं है हमें। बन चुकी है सभी हॉरिजॉन्टल बीम की। ये रह गए हैं क्योंकि ये बीम हमारे पार्टीशन वॉल्स हैं, ये बीम नहीं है। तो अब मैं इस कमांड को हटाता हूँ। इसी तरह से हम हॉरिजॉन्टल लाइन बनाते हैं। सबसे पहले लाइन कमांड, और ये हमने बनाई बीच में लाइन सेंटर लेने के लिए एक्सेल। अब मैंने सेंटर पर क्लिक करके हल्का सा अपवर्ड किया, क्लिक कर दिया। अब सी ओ से कॉपी, इस लाइन को क्लिक करना है और यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। अब मैं जल्दी जल्दी बस यहाँ आउटर बीम पे इस पर क्लिक, मैं क्या कर रहा हूँ केवल यहाँ पे क्लिक करता हूँ और ऑटोमेटिकली सेंटर आ जाता है कि उस डिस्टेंस से हमने कॉपी की है। सभी हो चुके हैं वर्टिकल, ठीक है, ये हो चुके हैं। अब मैं क्या करता हूँ, ट्रिम कमांड यूज़ करता हूँ, टी आर एंटर। सबसे पहले मैं इस लाइन पे क्लिक करूँगा, फिर एंटर और फिर यहाँ पे क्लिक करूँगा। ये देखिए, इसी तरह मैं दोबारा कमांड एक्टिवेट करता हूँ, यहाँ क्लिक करूँगा, इस तरह दोबारा यहाँ क्लिक किया, ठीक है। इसी तरह अब हमें ट्रिम करनी है सारी चीज़ें। देखिए यहाँ पे मैंने ये लाइन सेलेक्ट की, एंटर, हमें ये नहीं चाहिए, हमें ये नहीं चाहिए, परफेक्ट, हमें ये नहीं चाहिए, हमें ये नहीं चाहिए, हमें ये नहीं चाहिए, ठीक है, ये हो गया परफेक्ट। अब दोबारा से लेते हैं, अब इससे लेते हैं, हमें ये दोनों नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए, सॉरी अंडो कर लेते हैं, ठीक है, ये तो चाहिए। अब इसी तरह से हमें जो एक्स्ट्रा लाइन है वो डिलीट कर रहा हूँ, टी आर एंटर, मैंने इस पर क्लिक किया, एंटर, इस पर क्लिक कर दिया, ठीक है, और मैंने इस पर क्लिक कर दिया। इस लाइन की तो हमें ज़रूरत ही नहीं है, ये तो इरेज होगी, ई आर ए, ये दोनों तो इरेज हो जाएंगी। देखिए परफेक्टली सारी सेंटर लाइन बन चुकी हैं। अच्छा, यहाँ पे हमारी सेंटर लाइन नहीं बनी है, इसको भी बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक लाइन कमांड से एक लाइन बनाई और फिर एक्सेल हॉरिजॉन्टल लाइन खींचनी है हमें, और अब टी आर यहाँ ये, ये बन चुकी है। अब कहाँ रह गई, अब यहाँ से करना है तो हमने ये लाइन सेलेक्ट की, ये हो गया, ये लाइन सेलेक्ट की, ये हो गया है, ये लाइन सेलेक्ट की, ये हो गया, और हमने ये लाइन सेलेक्ट की और ये, ये हो गया। इसी तरह हमने ये लाइन सेलेक्ट की और ये हो गया।
अब ये जो एक्स्ट्रा लाइन्स हमें डिलीट करनी है, हमें सेंटर लाइन बनानी है, जो भी एक्स्ट्रा निकली हुई है उनको डिलीट करना है। आप समझ गए होंगे, ये देखिए इस तरह से यहाँ पे एक लाइन रह गई, इसको भी बना लेंगे हम। यहाँ पर एक वर्टिकल लाइन बना लेते हैं। सबसे पहले एक लाइन बनाएंगे एल से, फिर एक एक्सएल बना लाइन लेंगे हम, उसके बाद ट्रिम कर देंगे। देखिए पूरी सेंटर लाइन बन चुकी है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसका मैंने बताया था आपको ये हार्ड सरफेस चबूतरा टाइप का है, इसको डिज़ाइन नहीं करना है हमें, ठीक है। अब क्या करना है, हम लेयर कमांड में जाते हैं और जो हमने कॉलम बीम की लेयर एक्टिवेट की थी उनको भी हम हाइड कर देते हैं। स्टैट को तो रहने देंगे, कॉलम एंड बीम। देखिए हमारे पास सेंटर लाइन आ चुकी है। ये जो हमने कुछ लाइंस बनाई थी पॉइंट लाइन के लिए, इनको डिलीट कर देते हैं। ये देखिए अब हमारे पास ये पूरा प्लान आ चुका है। अब हमें क्या करना है, डब्ल्यू ब्लॉक नाम से कमांड है उस पर क्लिक करना है। उसके बाद हमें यहाँ पे यूनिट मिलीमीटर ले लेते हैं, ओके करेंगे तो ये सिलेक्ट ऑब्जेक्ट के लिए पूछेगा, इसको सिलेक्ट किया, ओके किया। अब इसको सेव के लिए पूछेगा, तो यहाँ से हम डेस्कटॉप पे एक AutoCAD ये जो फोर्थ फिफ्थ नो न्यू फोल्डर है यहाँ पे सेव कर देते हैं न्यू ब्लॉक के नाम से। इससे क्या होगा, ये अलग से सेव हो जाएगा। यहाँ पर बहुत सारी ड्राइंग है जो हमने हाइड की हुई है लेयर, लेयर से केवल, ठीक है। अब मैं यहाँ पे न्यू टैब ले लेता हूँ कैड का, कैड का, या हम वहीं से न्यू फोल्डर फाइव से उसे इंपोर्ट कर लेते हैं। ये अभी हमारे पास केवल सिंगल एक ब्लॉक है। अब इसको हम सेव एज करते हैं डेस्कटॉप न्यू फोल्डर फाइव के अंदर इस फॉर्मेट में D X F staad pro हमारा इसी से इंपोर्ट करता है और हमने सेव कर दिया। अब AutoCAD को क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद हम staad pro ओपन करते हैं।
फिर न्यू प्रोजेक्ट, और यहाँ पे हम फाइल में जाएंगे और इसको इंपोर्ट करेंगे। DXF में हमने सेव किया था, इंपोर्ट करना है इसे। हम जाते हैं new folder 5, drawing 2, Y up रखना है, प्लान का वाई अप होता है, मिलीमीटर हमने यूनिट ली थी, ओके कर लेते हैं। देखिए प्लान बहुत दूर आ रहा है, ये प्लान कितनी दूर आ रहा है। देखिए जो AutoCAD हमारे पास पहले से फाइल थी वहाँ हो सकता है कहीं पे कोई लाइन ड्रॉ हो और वो भी साथ में आ जाए, तो यहाँ भी हो सकता है यहाँ कोई छोटा सा डॉट हो, इस वजह से दूर दिखा रहा है। तो हम क्या करते हैं, मैंने कंट्रोल ए किया तो देखा कंट्रोल ए में ये सिलेक्ट हो गया और यहाँ पे एक डॉट सेलेक्ट हो गया, यानी कि ये एरर है, इसको हम डिलीट कर देते हैं सिलेक्ट करके, तो हमारा प्लान ठीक हो जाएगा। टॉप व्यू से देखते हैं ये है। अब देखिए इसमें बहुत सारे एरर होंगे जो रिमूव करने हैं। सबसे पहले मेजर करके देख लेते हैं कोई डिस्टेंस, ठीक है। अब क्या करना है हमें, सबसे पहले देखिए हम शिफ्ट के से नोट्स जनरेट करते हैं। देखिए यहाँ पर जॉइंट नहीं है, यहाँ पर जॉइंट नहीं है, तो यहाँ पर जॉइंट होना चाहिए। तो मैंने कंट्रोल ए सेलेक्ट किया, ज्योमेट्री में इंटरसेक्ट सिलेक्टेड मेंबर, जो भी इंटरसेक्ट हो रहे हैं वहाँ पे जॉइंट बन जाएंगे। देखिए अब यहाँ जॉइंट बन चुके हैं। इसके बाद कंट्रोल ए सेलेक्ट करके टूल में जाके आपको चेक करना है डुप्लीकेट नोट तो नहीं है हमारे इसमें, नहीं है। इसके बाद आपको टूल में जाना है और सेलेक्ट करना है डुप्लीकेट मेंबर्स, वो भी नहीं है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको देखिए आप, अगर मैं अपनी ग्रिड को ऑन करूं तो ग्रिड हमारी यहाँ पे है, स्ट्रक्चर हमारा यहाँ पे और ग्रिड हमारे यहाँ पे। इसका मतलब क्या है कि हमारा स्ट्रक्चर ओरिजिन पे नहीं है, ठीक है। यहाँ पे एक जॉइंट बन गया, इसको डिलीट करना पड़ेगा। ओरिजिन पे नहीं, यानी कोई एक जॉइंट ओरिजिन पे होगा तो अच्छा होगा। तो हम क्यों ना इसको ओरिजिन मान के चलें। अगर हम इसको ओरिजिन या इसको ओरिजिन मान के चलते हैं तो देखिए क्या होगा। इस जॉइंट के कोऑर्डिनेट्स को हम यहाँ रख लेते हैं और यहाँ जाते हैं ज्योमेट्री मूव ओरिजिन और यहाँ पे वैल्यू डाल देते हैं ओरिजिन की। ये जो इस जॉइंट की है one five five four point one four zero Y zero है fifty seven point zero seven four. हमने क्या है जो इस जॉइंट के कोऑर्डिनेट, यहाँ पर जो एक जॉइंट था उसके जो कोऑर्डिनेट थे वो हमने यहाँ पुट कर दिए, जिससे अब ये स्ट्रक्चर पूरा ओरिजिन पे चला जाएगा। देखिए अब मैं इसके कोऑर्डिनेट देखता हूँ तो ये ओरिजिन पे है। इतना करने के बाद आपका staad pro में जैसे आप BUILDING DESIGN करते हैं वैसे डिज़ाइन करेंगे, यानी कि कंट्रोल ए सेलेक्ट करके हाइट देंगे कितने फ्लोर्स हैं, मान लीजिए 6 फ्लोर की बिल्डिंग है, 3 मीटर हाइट है ईच फ्लोर, ओके करेंगे इस तरह से। फिर नीचे सपोर्ट, फिर लोड्स, फिर सारी चीज़ें करके आप इस बिल्डिंग को डिज़ाइन करेंगे। तो जो AutoCAD में हमने केवल जो ड्राइंग हमने AutoCAD में देखी थी वो स्ट्रक्चरल ड्राइंग थी, उसमें कॉलम बीम थी, थोड़ी सी डिटेल थी जो हमने हाइड करके फिर इसको बनाया। अगर आप एक एक लाइन को मेज़र करके staad pro में बनाएंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा, और जितनी भी आपके कंसल्टेंसीज में काम होता है वो इसी तरह से काम होता है।
आपको एक आर्किटेक्चर ड्राइंग बनाता है क्लाइंट की डिमांड से, मैप बनाता है, उस मैप को हम AutoCAD की हेल्प से सिंपल बनाते हैं, जैसे स्ट्रक्चर ड्राइंग बनाते हैं, जैसे कॉलम और बीम होते हैं, फिर उसमें इंपोर्ट करते हैं staad pro में। फिर उसे डिज़ाइन करने के बाद ये जो डाटा आएगा कितना किस बीम की विड्थ और डेप्थ और ग्रेड और स्टील है, रिइंफोर्समेंट है, वो सब हम AutoCAD में पुट करते हैं। फिर उसका प्रिंट आउट निकल के उस साइट पे जाता है जिससे बिल्डिंग बननी स्टार्ट होती है। तो ये प्रोसीजर होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर करना ना भूलिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा। Thank you.